अंडर 15000 का जो स्मार्टफोन का सेगमेंट है ना, ये इंडियन ऑडियंस को सबसे ज्यादा टारगेट करता है। अंडर 20000 मतलब लोग सबसे ज्यादा फोन ढूंढते हैं पॉकेट साइज के हिसाब से। और आज जो हमारे पास फोन है वो है मोटोरोला का G sixty four five G. ये भाई अंडर 15000 वाला स्मार्टफोन है, मतलब 15000 के आसपास में twelve to fifty six GB ये ऑफर करता है, 50 मेगापिक्सल का ओ I S camera ये ऑफर करता है, साथ में सिक्स थाउजेंड एम एच की battery, fourteen five G band, stereo speakers. मुझे इंटरेस्टिंग लग रहा था, मैंने कहा चलो अंडर 15000 के आसपास का कोई फोन भी रिव्यू नहीं करा इतने टाइम से, और डब्बा खोलते हैं और दिखाते हैं क्या मामला है। सब्सक्राइब कर दो अगर पहली बार आया तो। तो भाई यहाँ पे हमारे को कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाएगा और मोटोरोला ने भाई साहब प्लास्टिक फ्री पैकेजिंग जो है ना वो हमने बजट सेगमेंट वाले स्मार्टफोन में भी ऐड कर दी है। और यहाँ खोलेंगे, सबसे पहले मिल जाएगा फोन। ऑब्वियसली यार हम खोल चुके हैं, थोड़ा टेस्टिंग वेस्टिंग करनी थी। कवर आपको प्री अप्लाइड मिलेगा, बढ़िया। तो जिस ऑडियंस को ये टारगेट करता है वो भाई पहले दिन कवर के लिए ना भागना पड़े मार्केट में, तो पहले लगा के दिया है। बस स्क्रीन गार्ड और लगा के दे देते तो ज्यादा बढ़िया होता। वो इसके ऊपर एक वो पन्नी सी आती है मोटोरोला वाली, वो उतार दी हमने। एंड, uh, यहाँ पे हमारे को थोड़ी बहुत पुस्तकें पुस्तकें मिल जाएंगी, साथ में type A to type C cable मिल जाएगी एक। और यहाँ पे आ जाता है थर्टी थ्री वॉट का पावर अडाप्टर और ये चुबाने वाली सुई, I mean SIM ejector pin. वैसे जो इनकी ये वाली सीरीज है ना भाई, ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है। इनका जी फिफ्टी फोर भी आया था, उसकी रेटिंग्स और रिव्यूज देखो आप फ्लिपकार्ट पे, तो मतलब काफी तहलका प्रोडक्ट होते हैं इनके, काफी ज्यादा बिकते हैं। ये देखते हैं कितना तहलका है। तो भाई सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं Design से। यहाँ पे एक्रेलिक ग्लास फिनिश हमारे को मिलेगी और मोटोरोला की ब्रांडिंग हो रखी है। और ये जो ग्लास फिनिश है ना, आप जैसे मतलब लाइट में थोड़ा सा टिल्ट करते हैं तो यहाँ पे ना कलर वलर सा चेंज होता है। और यहाँ पे Camera मॉड्यूल काफी छोटा सा है, वैसे बड़े बड़े Camera मॉड्यूल देखने की आदत हो चुकी है, ये काफी मतलब सिंपलिस्टिक सा लग रहा है। और यहाँ पे हमारे को प्लास्टिक फ्रेम मिल जाएगा एंड वॉल्यूम रॉकर बटन, इधर हमारा पावर बटन है और ये हमारा फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर भी है एंड काफी अच्छा खासा काम भी कर जाता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती चलाने में। और इधर हमारे को सिम ट्रे मिल जाएगी और ये हाइब्रिड वाली सिम ट्रे है, यानी कि आप दो सिम डाल सकते हो या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हो। अप टू वन टीबी का मेमोरी कार्ड ये सपोर्ट करता है फोन। हमने चला के देखा था, हमारे पास वन टीबी वाला कार्ड है, तो मतलब आराम से चल रहा था, ऐसी कोई दिक्कत नहीं आई। उसके अलावा ऊपर हमारे को नॉइस कैंसिलिंग माइक्रोफोन मिल जाएगा, डॉल्बी एटमॉस इसके अंदर मिलता है भाई। और नीचे हमारा हेडफोन जैक का पोर्ट मिल जाएगा, एक माइक यहाँ पे मिल जाएगा, टाइप सी पोर्ट हो गया, और एक यहाँ पे हमारे को स्पीकर मिल जाता है। और इस फोन की जो इन हैंड फील है ना, ये 6.5 इंचेस का फोन है और ये आप एक हाथ से आराम से यूज कर पाते हो, क्योंकि ना थोड़ा नैरो है, ऐसे ब्रॉड नहीं है बीच से, थोड़ा लंबा फोन तो है लेकिन हाथ में पकड़ के भाई इन हैंड फील कंफर्टेबल है और एक हाथ से चलाने में मतलब कोई मेरे को ऐसा प्रॉब्लम आई नहीं, जबकि मेरे हाथ छोटे छोटे हैं, बड़े हाथ वाले तो और बड़े चला लेंगे। और इस फोन का वेट हमारे को 192 ग्राम्स के आसपास मिल जाता है भाई। 6000 एम एच की Battery डाल रखी है, तो थोड़ा सा मतलब मैं कह सकता हूँ हेवियर साइड भी नहीं है और ऐसे लाइटर साइड भी नहीं है। और ये आता है 6.5 इंचेस के Display के साथ। यहाँ पे हमारे को फुल एच डी प्लस पैनल मिल जाता है जिसका रेजोल्यूशन 1080 बाई 2400 है। एंड वैसे इस प्राइस पॉइंट के आसपास एमोलेड पैनल्स भी मिल जाता है, लेकिन वो होता है ना किसी फोन के अंदर कुछ अच्छा है तो कहीं पे कॉस्ट कटिंग हो जाती है, कहीं पे कुछ है, तो थोड़ी बहुत चीजें ऊपर नीचे चलती रहती है। और ये फोन आता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ और वेरिएबल रिफ्रेश रेट को भी ये सपोर्ट करता है। मिनिमम थर्टी हर्ट्ज और मैक्सिमम वन ट्वेंटी तक जाता है अकॉर्डिंग टू your usage. ये Battery के लिए बहुत बढ़िया होता है और एकदम वन ट्वेंटी हर्ट्ज स्मूथ स्मूथ मामला। ऐसे भाई साहब ऐसा लग रहा है आइकन एकदम भारी गिर जाएंगे फो-, फोन से।
और 240 हर्ट्ज का बेसिक टच सैम्पलिंग रेट हमारे को इसके अंदर मिल जाएगा। ऑब्वियसली कोई गेमिंग वाला फोन नहीं है। टच सैम्पलिंग रेट वही होता है कि आप अपने टच को चला रहे हो तो आपका जो इनपुट है वो कितनी कम लेटेंसी के साथ हो रहा है, तो मतलब नॉर्मल चलाने में ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती है, टेक्निकल बातचीत है। और ये Display हमारे को H D R ten certified मिलती है और यहाँ पे हमारे को फाइव सिक्सटी निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। ब्राइटनेस थोड़ी और बेटर हो सकती थी, मतलब इंडोर में चलाने में कोई दिक्कत नहीं होती, आउटडोर में जैसे एक्सट्रीम सनलाइट वगैरह में यूज करते हैं ना तो उसके अंदर भाई ब्राइटनेस कम फील होती है। और जिंदगी में जैसे कि प्रोटेक्शन बहुत जरूरी है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन के साथ ही आता है, तो मैं नहीं गिरा रहा, क्या फायदा वैसा फोन को गिराना नहीं चाहिए, लेकिन अगर बाई चांस एक्सीडेंटली गिर भी जाता है तो आपका फोन काफी हद तक प्रोटेक्टेड है। और भाई यहाँ पे अच्छी चीज हमारे को पंच होल Display मिलती है और यहाँ पे बेजल हमारे को ठीक ठीक मिलते हैं, मतलब साइड में हमारे को कुछ इतने बेजल मिल जाएंगे। यहाँ पे जो चिन है ना भाई वो थोड़ा सा ज्यादा है जो मेरे को लगा। और बाकी व्यूइंग एंगल इसके अच्छे है क्योंकि आईपीएस पैनल है एंड कलर गैमेट ब्रांड ने ना कहीं पे मेंशन नहीं करा, बट मेरे को कलर्स वगैरह बढ़िया लगे। जैसे आप कंटेंट वगैरह देखोगे, यूट्यूब पे वीडियो देखते हो या कोई प्राइम वीडियो वगैरह चलाते हो तो कलर्स में ऐसी कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं होती according to price. And display की जैसे की बात चल रही है, मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के मामले में यहाँ पे वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट मिलता है, यानी कि आप ओटीटी पे फुल एचडी वाला कंटेंट देख सकते हो। यहाँ पे प्राइम वीडियो और नेटफ्लिक्स दोनों में फुल एचडी का सपोर्ट यहाँ पे हमारे को मिलता है। एंड यूट्यूब के अंदर हमारे को 1440p 60 FPS maximum मिलता है और अगर एचडीआर वीडियो आप प्ले करोगे तो उसके अंदर हमारे को एचडीआर यहाँ पे शो करता है। और भाई मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस का सबसे हाईलाइटिंग पार्ट जो है इसका वो इसके Speakers हैं। यूजुअली हमारे को इस प्राइस पॉइंट पर भाई स्टीरियो स्पीकर जल्दी से मिलते नहीं है और साथ में डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है, तो एक्सटर्नली आपको हेडफोन वगैरह यूज करोगे या कोई स्पीकर पे आप कनेक्ट करते हो अपनी डिवाइस तो प्रॉपर चैनल का आउटपुट आपको मिलेगा, मतलब आवाज के अंदर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। एंड मोबाइल के स्पीकर की अगर बात करते हैं, आपको सैंपल सुनवाता हूँ। <laughs> हम प्रीमियम यूजर नहीं है भाई। और यूजुअली बजट फोन्स में अगर कभी स्टीरियो स्पीकर मिलता भी है ना तो ऐसा होता है कि नीचे की तरफ आवाज थोड़ी ज्यादा लाउड होती है, ऊपर की तरफ थोड़ी कम होती है। यहाँ पे भी मतलब ऐसा तो है नीचे तो ज्यादा लाउड है ही, बट ऊपर वाला भी अच्छा खासा लाउड है। एंड भाई स्पीकर के मामले में एक्सपीरियंस बढ़िया मिलता है। और यहाँ पे हमारे को डॉल्बी एटमॉस की ऐप भी मिल जाती है, जिसके अंदर सेटिंग्स में हमारे को डिफरेंट इक्वलाइजर मोड्स मिल जाते हैं। जिस टाइप का आप कंटेंट देख रहे हो वो आप यहाँ पे कर सकते हो। इवन आप कस्टमाइज भी यहाँ पे कर पाओगे। कस्टमाइज के अंदर जाके जो भी आपको इक्वलाइजर छेड़ना हो वो छेड़ लो। और भाई Battery के मामले में है तहलका, सिक्स थाउजेंड एम एच की Battery है इसके अंदर। भाई मैंने यूज करके देखा था, एक से डेढ़ दिन का बैकअप आराम से दे जाता है और 33 वॉट की चार्जिंग है, वो एक अच्छी चीज है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। तो आराम से डेढ़ घंटे के अंदर ये फोन चार्ज हो जाता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो Battery के मामले में भी कोई ऐसा डिसअपॉइंटमेंट नहीं है। और भाई operating system and user interface, भाई मोटोरोला का ऑपरेटिंग सिस्टम मेरे को स्टार्टिंग से अच्छा लगता है, बट अब ये माई यूएक्स के साथ आता है जो इसका अपना यूजर इंटरफेस है। एंड्रॉइड 14 आपको आउट ऑफ द बॉक्स मिलेगा। और यहाँ पे जो हमारा UI है ना भाई स्मूथ है चलने में, बिल्कुल एकदम स्टॉक एंड्रॉइड वाली फीलिंग देता है। एंड मोटोरोला की ऐप्स में हमारे को एड्स वगैरह मिल जाएंगे, जैसे वेदर ऐप के अंदर ऐड मिल जाते हैं, मोटो हब की ऐप के अंदर भी हमारे को एड्स रिकमेंडेशन मिलती है। और यहाँ पे जो स्मार्ट फोल्डर्स है ना, जैसे एंटरटेनमेंट का एक फोल्डर है, गेम्स हब का फोल्डर है, इसके अंदर भी हमारे को ऐप्स की रिकमेंडेशंस वगैरह मिलती है। और यहाँ पे कुछ ब्लोटवेयर्स हमारे को मिल जाएंगे, जैसे हमारे को एको की ऐप मिल गई, कोटेक होगी, सॉलिटेयर की ऐप प्री इंस्टॉल्ड है, बाकी आप चाहो तो इनको अनइंस्टॉल कर सकते हो। और भाई यहाँ पे कस्टमाइजेशन अच्छी खासी मिल जाती है। सेटिंग्स में जैसे आप पर्सनलाइजेशन के अंदर जाओगे ना, पर्सनलाइजेशन के अंदर भाई वॉलपेपर हो गया, थीम होगी, फॉन्ट हो गया, कलर, आइकन, शेप, बहुत सारी चीजें हमारे को मिल जाती है जो मेरे को कस्टमाइजेशन के मामले में बढ़िया लगी। उसके अलावा डुअल ऐप का सपोर्ट भी भाई इस फोन के अंदर मिलता है। कोई भी ऐप आपने खोल रखी है, स्क्रीन के बीच में कुछ इस तरीके से आप स्वाइप करोगे तो दूसरी ऐप आप साइड बाय साइड खोल सकते हो। ये इतना बढ़िया फीचर मेरे को लगता है और एक सस्ते सस्ते फोन में एंड्रॉइड में मिल जाता है। ये एप्पल वाले क्यों नहीं करके दे रहे? और ये फिर करेंगे iOS 16 17 में, देखो हमने दो ऐप चला दी। कुछ नहीं भाई साहब, ये कैसे करोगे तुम भाई साहब? काइनेटिक जेस्चर्स, ये मोटोरोला का मुझे बेस्ट पार्ट लगता है भाई। आपने हिलाया फ्लैश जल गई, आई मीन फोन हिलाया फ्लैश जल गई, ऐसे फ्लिप किया आपका कैमरा ऑन हो जाता है। इवन इसकी बैक को टैप करके भी हम डिफरेंट यहाँ पे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। चाहे आपको कोई ऐप खोलनी है, जैसे यहाँ पे हमने होम पे सेट कर रखा है तो डबल टैप करते होम पे आ जाता है। सिक्योर फोल्डर हमारे को इसके अंदर मिल जाता है, जिससे मतलब फुल स्टडी मटेरियल वहीं रहना चाहिए आपका। <laughs> और जैसे यहाँ पे टाइप करते हैं ना तो जो वाइब्रेशन मोटर है वो हमारे को बेसिक मिलती है, जो झिनझिन वाली नहीं होती, समझ गए? हाँ बस वही वाली। और टेक्निकली ये फोन आता है MediaTek dimensity 7025 प्रोसेसर के साथ, जो हमारा 6 नैनोमीटर वाला प्रोसेसर है, और ये हमारा ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। एंड ये पहला वर्ल्ड का फोन है जो इस प्रोसेसर के साथ आया है। बाकी आगे तो डेफिनेटली आएंगे, पर मोटोरोला वालों ने अपना ये पहला फोन लॉन्च किया है। L P D D R four X RAM हमारे को इसके अंदर मिलती है, जिसके अंदर eight G B and twelve G B के वेरिएंट के ऑप्शन मिल जाएंगे। And U F S two point two storage के साथ ही आता है, जिसके अंदर वन ट्वेंटी एट जीबी और टू फिफ्टी सिक्स जीबी का ऑप्शन मिलता है आपको। और Performance की बात चल रही है, ये हमारा अंतुतु का बेंचमार्क हो गया, 5 लाख के आसपास निकल जाता है अकॉर्डिंग टू प्रोसेसर सही है। और ये गीकबेंच 6 का बेंचमार्क हो गया। और बाकी सीपीयू का स्ट्रेस टेस्ट करा था, उसके अंदर भी स्टेबिलिटी 93% के आसपास आ गई थी, कुछ ऐसा थ्रॉटल वगैरह नहीं है, ग्राफ एकदम ग्रीन है। और अगर Performance की बात करते हैं भाई, डे टू डे टास्क करने में कोई दिक्कत नहीं है। एक तो अच्छी खासी रैम के साथ आता है, आप एट जीबी रैम ले लो भाई, ट्वेल्व जीबी रैम का भी ऑप्शन है। मल्टीपल ऐप्स जैसे मैंने खोल के देखी, यहाँ पे सोशल मीडिया चलाना हुआ, व्हाट्सएप चला लिया, बहुत सारी ऐप्स भी अगर खोलोगे तो ऐसा कोई लैग वगैरह मेरे को तो फील नहीं हुआ। थोड़े बहुत लैग्स और स्टटर अगर कभी हो तो वो हो जाते हैं, वो नॉर्मली हर एक फोन के अंदर थोड़ा बहुत होता ही है। वैसे जिस प्राइस पॉइंट पे आता है उसके हिसाब से जो इसका यूजर इंटरफेस है और जो इसकी Performance है, मतलब इसका प्रोसेसर ऐसा कोई डिसअपॉइंट नहीं करता। एंड भाई जब Performance की बात चले तो Game Test तो करने बनते ही है। एंड यहाँ पे सबसे पहले टेस्ट करें बीजीएमआई, और हाँ यहाँ पे हमारे को ना गेमिंग के ऑप्शन मिलते हैं, जैसे यहाँ पे आप वॉल्यूम कम ज्यादा कर सकते हो, ब्राइटनेस कम ज्यादा कर सकते हो ऑन द गो, और यहाँ पे डिफरेंट ब्लॉक कॉल्स, मैसेजेस के ऑप्शन है भाई, ठीक है कोई दुखी ना करे गेम खेलते हुए। एंड ऊपर हमारे को डिफरेंट Performance मोड भी मिल जाएंगे, जैसे हमने इसको टर्बो पे सेट कर रखा है, टर्बो पे टेस्ट कर रहे हैं, और बीजीएमआई हम टेस्ट कर रहे हैं स्मूथ पे अल्ट्रा ऑप्शन यहाँ पे हमारे को मिल रहा है, यानी कि 40 एफपीएस के आसपास वाली गेमिंग मिलेगी। और यार इस बार पता नहीं इस फोन के अंदर क्या हुआ, हमारा जो एफपीएस वाला मीटर है ना वो चला नहीं, और यहाँ पे बीजीएमआई के अंदर जो खेल के पता लग रहा था यहाँ पे 35 टू 40 एफपीएस वाला गेम प्ले हमारे को मिल जाएगा। हमने यहाँ पे हॉट ड्रॉप मारा था मिलिट्री बेस में, और उसके बावजूद भी यहाँ पे बढ़िया मतलब Performance निकाल के दे रहा था, मतलब जिस प्राइस रेंज का फोन है बीजीएमआई मतलब आप प्लेबल एफपीएस पे खेल सकते हो। उसके बाद कॉल ऑफ ड्यूटी टेस्ट कर रहे थे हम यहाँ पे, कॉल ऑफ ड्यूटी में हमारे को लो पे मैक्स एफपीएस मिल रहा है जो कि 60 एफपीएस के आसपास होते हैं। एंड गेमिंग के अंदर मैंने नोटिस करा बीजीएमआई से ज्यादा स्मूथ चल रहा था ये, मतलब 55 60 कह सकते हैं, या फिर समटाइम्स 50 एफपीएस के आसपास वाली Performance है। इसके अंदर भी मेरे को ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, तो मतलब कैजुअली इस फोन पे आप गेमिंग वगैरह कर पाओगे। एंड गेमिंग करने के बाद फोन थोड़ा बहुत वार्म हो जाता है हमारा। और कनेक्टिविटी के मामले में भाई 14 5G के बैंड इसके अंदर मिलते हैं, और ये इस सेगमेंट का हाईएस्ट 5G बैंड वाला फोन है, जैसे कि मतलब 14 5G बैंड है ना इसके अंदर। एंड 5G कनेक्टिविटी में कोई दिक्कत नहीं आती, बढ़िया एक्सपीरियंस देता है। मेरे शहर के हिसाब से, मैं देहरादून में रहता हूँ तो जियो 5G चला था, बढ़िया चल रहा था। एंड यहाँ पे हमारे को वाईफाई 5 एंड ब्लूटूथ वर्जन 5.3 मिलता है। और अगर बात करते हैं Camera की तो इस प्राइस पॉइंट में ना Camera ज्यादा उम्मीदें नहीं होती, बट लेकिन जिसका Camera सेटअप है ना वो इंटरेस्टिंग है। लाइक 50 मेगापिक्सल का हमारे को प्राइमरी Camera मिलता है with OIS support and 8 megapixel का अल्ट्रा वाइड Camera मिलता है जो मैक्रो की तरह यूज भी हो जाता है। एंड फ्रंट Camera सेंसर हमारे को 16 मेगापिक्सल का मिलता है।
एंड ये कुछ इसका वीडियो सैंपल है, फ्रंट Camera से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। फ्रंट Camera से 1080p 30 FPS पे फोन रिकॉर्ड करता है और ये स्टेबलाइजेशन मोड ऑन कर रखा है मैंने, और मैं वॉक कर रहा हूँ तो आप स्टेबलाइजेशन का अंदाजा लगा सकते हो। एंड ग्रेन्स व्रेन्स जो भी हैं, जैसे लो लाइट में जाते हैं तो ग्रेन्स आ जाते हैं, जो भी है। अगर व्लॉगिंग वगैरह कभी करने का मन बने इस फोन से तो कुछ ऐसी क्वालिटी मिल जाएगी माइक की भी और वीडियो की भी। और ये इसके बैक Camera का सैंपल है, स्टेबलाइजेशन मैंने ऑन कर रखी है इसके अंदर, यहाँ वॉक कर रहा हूँ तो कुछ ऐसा मतलब OIS इसके अंदर जैसे कि मिलता ना, तो ऐसी क्वालिटी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो माइक की भी और बैक Camera की भी। थोड़ा सा अंदर से भी दिखा देते हैं। हेलो सर, क्या हाल है?
बढ़िया,
बहुत बढ़िया। तो ऐसी कुछ क्वालिटी बैक Camera से मिल जाएगी। एंड ये बैक Camera हमारे को स्टेबलाइजेशन में थोड़ा सा क्रॉप मिलता है। जैसे अब ये स्टेबलाइजेशन ऑफ का फ्रेम है, यही सेम फ्रेम हमारा स्टेबलाइजेशन ऑन पे है, तो कुछ इतना क्रॉप मिलेगा। एंड ये बैक Camera से आप 1080p 60 FPS में रिकॉर्ड कर सकते हो।
और अगर यहाँ पे Camera क्वालिटी की बात करते हैं तो इंडोर में कुछ ऐसी फोटो क्वालिटी मिल जाती है हमारे को। और यहाँ पे Camera क्वालिटी मैं कहूंगा अच्छी है, 15000 के आसपास ये फोन आता है। इस हिसाब से जो प्राइमरी Camera के जो सैंपल्स हैं यहाँ पे काफी सही निकल के आ जाते हैं। इंडोर के कुछ डिफरेंट सैंपल्स आप अपने सामने देख सकते हो, हमने काफी सारे सैंपल्स दिए थे। एंड यस, मैक्रो मिलता है इसके अंदर। मैं मैक्रो टेस्ट करके देख रहा था भाई, काफी इंप्रेसिव सैंपल्स निकल गया, जैसे बैटमैन हो गया, हॉट व्हील्स की कार हो गई, स्पाइडरमैन मैं क्लोज से खींच के देख रहा था। और ये हमारे आउटडोर के सैंपल्स हो गए। आउटडोर में यहाँ Performance अच्छी मिल जाती है। एंड नॉर्मल Camera और वाइड एंगल में कलर शिफ्ट हमारे को मिलता है, कुछ इतना कलर शिफ्ट हमारे को मिलेगा जो नोटिसेबल रहता है। और यहाँ पे ये कुछ हरी भरी पत्तियों की फोटो हो गई है, उसके बाद वही वाइड एंगल में कुछ ऐसी है। डायनेमिक रेंज सही हैंडल कर लेता है, आप देख सकते हो आसमान वगैरह और बाकी सब ऑब्जेक्ट्स के कलर्स वगैरह। थोड़ी सी सैचुरेशन हमारे को फोटोज में ज्यादा मिलते हैं, मतलब चीजों को थोड़ा पंची साइड ले जाया जाता है। यहाँ पे जैसे venom स्टैक अपना लोगो खींचा था हमने फोटो वगैरह में, तो कुछ ऐसे कलर्स वलर्स मिल जाते हैं। नॉर्मली ग्रीन देख रहे हो आप ना, कैसे पंची टाइप का ग्रीन आ रहा है सामने। और यहाँ पे आउटडोर के सैंपल कुछ ऐसे हैं। एंड मैक्रो निकाले थे फूल पत्तियों के, मैक्रो के अंदर मतलब सही परफॉर्म कर देता है, वो वाइड एंगल ही मैक्रो की तरह काम करता है। और ये आ गए हमारे फ्रंट Camera के सैंपल, तुम्हारा भाई लग रहा है एकदम स्मार्ट। और फ्रंट Camera में भी यहाँ पे Performance अच्छी लगी मेरे को, जिस प्राइस पॉइंट पे फोन आता है। 16 मेगापिक्सल का फ्रंट Camera है। और हमने ना पोर्ट्रेट लेके देखी थी भाई, पोर्ट्रेट में मेरे को इतनी उम्मीदें थी नहीं। एज डिटेक्शन काफी ठीक कर रहा है यार, ये पीछे आप देख सकते हो ब्लर ब्लर काफी बढ़िया बना दे रहा है। थोड़ा बहुत अगर क्लोजली देखेंगे तो वो वाली हमारे को एज डिटेक्शन नहीं मिलती जैसे हम मतलब ऑब्वियसली महंगे फोन में मिलती है। बट यस, प्राइस पॉइंट के हिसाब से से पोर्ट्रेट के भी सैंपल्स यहाँ पे बढ़िया मिलते हैं हमारे को। और ये बैक Camera की फोटोज हो गई, अगर आप इंसानों की फोटो खींचते हो और इंसानों में भी अगर आप पोर्ट्रेट मोड पे खींचोगे तो ब्लर वगैरह यहाँ पे हमारे को अच्छा खासा मिल जाता है बैकग्राउंड में। और इस फोटो में अगर आप देखोगे तो एज डिटेक्शन थोड़ा सा क्लोजली जैसे देखते हैं ना तो कई जगह थोड़ा सा आउट हो जाता है, बट कोई ऐसी दिक्कत है नहीं, मतलब प्राइस के हिसाब से ऑब्वियस सी बात है। और ये हमारे इंडोर के सैंपल हो गए, जो इंडोर मतलब थोड़ी ठीक ठाक लाइटिंग में जो हम लिए थे, और ये इंडोर में थोड़ा ज्यादा लाइटिंग का सैंपल हो गया। और फ्रंट Camera इंडोर में भी ठीक ठाक परफॉर्म कर देता है। और ये हो गए हमारे लो लाइट के सैंपल, जैसे रात में हम खींच के देख रहे थे। लो लाइट की Performance मैं कहूंगा भाई डिसेंट साइड है, मतलब ओके साइड कह सकता हूँ। और बाकी नॉर्मल कुछ पार्क वार्क के सैंपल है आउटडोर में। ओवरऑल अगर Camera को कंक्लूड यहाँ पे करते हैं तो भाई प्राइस पॉइंट के हिसाब से मुझे कोई ऐसी दिक्कत नहीं आई। बाकी आपके क्या थॉट्स है आप मेरे को कमेंट में बताना। तो भाई ये था इसका पूरा review Motorola G64 and under 15000 में मेरा फोन रिव्यू करने का मन था तो मैंने मंगाया। एंड मैंने ना कोई कंपेटिटिव फोन रिव्यू करा नहीं, तो कंपैरिजन के लिए तो मेरे को समझ में नहीं आ रहा। बाकी आप मेरे को बताना कि इसके कंपटीशन में कौन कौन से फोन खड़े हैं इस टाइम पे। एंड मेरे हिसाब से अंडर 15000 में अच्छी खासी चीजें ऑफर कर रहा है। लाइक इसका प्रोसेसर अच्छा खासा है, जिस टाइप के यूजर को टारगेट करता है उसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है, Battery हमारे को अच्छी मिल जाती है और इवन Camera भी हमारे को डिसेंट मिल जाता है। एंड जिसका हाईलाइटिंग पार्ट है इसका यूजर इंटरफेस, वो हमारे को भाई काफी स्मूथ मिल जाता है। और बाकी जहां जो जो चीजें होनी चाहिए थे वो मैंने आपको बताई दी। और इसी प्राइस पॉइंट के आसपास आप कोई फोन यूज कर रहे हो या चाहते हो हम रिव्यू करें और इसके साथ कुछ कंपेरिजन वगैरह चाहते हो तो मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, वो करने की जरूर कोशिश करेंगे। एंड यस, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके अंदर एट वन ट्वेंटी एट जीबी का वेरिएंट मिल जाएगा जो वैसे 15000 का, कार्ड ऑफर लगा के 14000 का पड़ेगा। और एक इसके अंदर ट्वेल्व टू फिफ्टी सिक्स जीबी है जो 17000 का है और कार्ड ऑफर लगा के आपको 16000 का पड़ जाएगा। तो प्राइस भी मतलब 15000 के आसपास जिस ऑडियंस को टारगेट करता है मेरे को सही लगा। बाकी आपके जो भी थॉट्स होंगे मेरे को कमेंट करके बताओ। पहली बार सब्सक्राइब मारो, लाइक मारो और हाँ घंटा जरूर दबा देना, आई मीन बेल आइकन पे ऑल, नोटिफिकेशन मिस नहीं होनी चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।
I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient.